हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech FC में। दोस्तों, ये वीडियो स्पेशली उन व्यूवर्स के लिए है जो भी अपने Aadhar card में कुछ करेक्शन करवाना चाहते हैं, जैसे कि अपना नाम या अपनी date of birth, address, mobile number या अपनी ईमेल आईडी में कुछ करेक्शन करवाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए बिना स्किप किए, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्रूफ से। तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए और आपने अभी तक हमारा चैनल tech fc को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसमें इन्टरनेट टेक्नोलॉजी, एंड्रॉयड मोबाइल और online अपडेशन से related tips and tricks upload करते रहते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होती है। वो भी आपकी लैंग्वेज हिंदी में ही होती है, इसलिए इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको अपने Aadhar नंबर में जो आपका Mobile number है उसको कैसे अपडेट करते हैं ये बताने वाला हूँ, क्योंकि Aadhar नंबर में अपना मोबाइल अपडेट करना इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बाकी सारी प्रोसेस बिल्कुल सेम है। अगर आप Mobile number update करना सीख जाएंगे तो अपना नाम, date of birth, email address और बाकी जो भी Address है ये सभी अपडेट इजीली कर लेंगे। और Mobile number update इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि online अपडेट करना हो आपको आपका Aadhar card या फिर डाउनलोड करना हो, उसके लिए Mobile number बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है Aadhar card के लिए। तो फ्रेंड्स, बिना देरी के जल्दी से सीख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपना ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। उसमें आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना होगा resident dot U I D A I dot net dot in. मैं इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जिससे आप डायरेक्ट इसको ओपन कर पाएँ। उसके बाद जैसे ही आप ये ओपन कर लेंगे, उसके सामने पास में आपको Aadhar card का जो ऑफिशियल पेज है अपडेशन के लिए वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद देखिए आपको राइट हैंड साइड पे यहाँ पर आपको जो क्लिक करना है वो करना है अपडेट Aadhar डेटा पर। जैसे ही फ्रेंड आप अपडेट Aadhar डेटा पे क्लिक करेंगे, आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। देखिए, अगर आप online करेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना होगा और साथ ही बाय पोस्ट अगर आपको अपडेट करना है, ऑफलाइन अपडेट करना है तो नीचे क्लिक करना होगा। तो मैं आपको online करना सिखा रहा हूँ, इसलिए आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। देखिए फ्रेंड, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। उसमें यहाँ पे आपको देखिए यहाँ लिखा है इंटर your Aadhaar number, यहाँ पे आपको Aadhar नंबर फिल करना होगा और साथ ही साथ ही यहाँ पे आपको अपना जो ये वेरिफिकेशन कोड शो कर रहा है कैप्चा में वो यहाँ पे फिल करना होगा। तो मैं अपना Aadhar नंबर फिल कर देता हूँ यहाँ पे। देखिए फ्रेंड, जैसे ही आप अपना Aadhar नंबर यहाँ पे फिल कर लेंगे, उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। जैसे कैप्चा है सिक्स थ्री फोर थ्री, तो यहाँ पे कैप्चा फिल कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे जो लिखा है सेंड ओटीपी, इस पर क्लिक करना है। देखिए आप जैसे ही सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके लिए एक वन टाइम पासवर्ड जो आपका Mobile number ऑलरेडी लिंक है Aadhar card से, उस पर एक ओटीपी आ जाएगा। उसको वन टाइम पासवर्ड को आपको यहाँ पर फिल करना है। वो ओटीपी में आपको थोड़ा टाइम भी लग सकता है, इसमें कम से कम मिनिमम दस से पंद्रह मिनट लग सकते हैं, इसलिए आप थोड़ा सा देखिए फ्रेंड्स, मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है, तो अब मैं यहाँ पे लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देना। देखिए जैसे ही आप लॉगिन पे बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इतने सारे ऑप्शन आ जाते हैं। आप अगर ने-, नेम अगर अपना चेंज करना चाहते हैं तो इसको चेक कर लीजिए, जेंडर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ date of birth, address, mobile number और ईमेल आईडी के लिए। मैं आपको अपना Mobile number change करना सिखा रहा हूँ, तो यहाँ Mobile number पर चेक करके आप सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। देखिए फिर उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ लिखा है इंटर डेटा फॉर अपडेट। यहाँ पे आपको जो Mobile number आप अपडेट करना चाहते हैं उसको फिल कर दीजिए यहाँ पे, और यहाँ पे आपको फिर उसके बाद क्लिक करना है सबमिट अपडेट रिक्वेस्ट पे। देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही आप सबमिट अपडेट रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। उसमें यहाँ आपका Mobile number लिखा होगा, उसको Mobile number को आप एक बार अच्छे से और चेक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन लिखे हैं इस पर आप यहाँ पे चेक कर दीजिए, आई कंफर्म डेट पे। यहाँ पे चेक करने के बाद अगर आपको कुछ मॉडिफाइड करना हो, आपका Mobile number में कुछ मिस्टेक हो गई हो, तो मॉडिफाइड के बटन पे क्लिक करके आप उसको अपडेट कर सकते हैं, या फिर आपका Mobile number बिल्कुल सही हो तो आपको क्लिक करना है प्रोसीड पर। देखिए फ्रेंड, जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे आपका जो Aadhar card में अपडेशन की प्रोसेस है पूरी हो चुकी है। उसको आप चाहें तो यहाँ प्रिंट पे क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं या डाउनलोड फाइल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे करके आप जो भी आपके Aadhar card में कुछ भी अपडेशन करना हो आपको वो अपडेशन ईजिली कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपके दोस्त भी सीख जाएं कि अपने Aadhar card में कोई भी अपडेशन डायरेक्ट online घर बैठे कैसे करते हैं। तो friends, thanks for watching, have a nice day.